शार्क मचलियां कितनी खुकार और खतरनाक होती है यह हम सब जानते हैं एक्सर छोटी मचलियों को अपना भोजन बना लेती है पर क्या आप जानते हैं रिमोरा फीश एक ऐसी मचली है जिसे सार्क का परजीविया दोस्त कह सकते हैं ये शार्क द्वारा खाए गए शिकार के बच्चे हुए और उश्चेश खाने में माहिर होती है। पर शार्क के दादों के बीच फसे हुए मांस को खाती है। इससे दोनों का फाइदा हो जाता है। शारक को ब्रश करने की जरुवत नहीं होती और रेमोरा को खाना ढूंडने की। रेमोरा का कार वैसे तो एक से तीन फीट का होता है, पर सरीर की बनावट के वज़े से ये शारक के ऊपर आसानी से चिपक जाती है। दोस्तों जानकारी अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और चेनल को सस्क्राइब करना ना भूले